नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। मैं लगातार वक्फ के विषय में आपको बताता ही रहता हूँ कि पूरे देश में वक्फों ने किस प्रकार से खेल खेल कर रखा। लेकिन क्या आप इमेजिन कर सकते हैं कि हाईकोर्ट की बिल्डिंग के बगल में वक्फ की एक मस्जिद बन जाए, हाईकोर्ट उस पर आदेश दे कि भाई ये इसको ख़त्म करो। जो पब्लिक प्रीमाइसिस एक्ट हैं उन एक्टों में प्रावधान हो कि 10 फीट से ऊंची कोई स्ट्रक्चर नहीं बन सकता, भले ही ओनरशिप किसी की हो, जो पब्लिक इंपॉर्टेंस की बिल्डिंगें हैं, और उसके बावजूद वहाँ मस्जिद बने, 40 फीट की मस्जिद बने, 40 फीट की मस्जिद बने और उस मस्जिद में लाउड स्पीकर लगे, लाउड स्पीकर दिन भर बजे, हाई कोर्ट बुलाकर आदेश दे कि लाउड स्पीकर बंद करो, हम काम नहीं कर पा रहे हैं, और उसके बाद भी लाउड स्पीकर लोग बंद ना करें। राज्य सरकार को कहा जाए, राज्य सरकार आदेश करे लाउड स्पीकर बंद ना हो। और इसके अतिरिक्त वहाँ एक पुलिस कमिश्नर को कहा जाए, वहाँ एक सब इंस्पेक्टर या इंस्पेक्टर की तैनाती की जाए और फिर भी लाउड स्पीकर बंद ना हो। सोच सकते हैं। दूसरा प्रकरण कि हाईकोर्ट, ये तो हाईकोर्ट के बगल की बिल्डिंग है जिसमें हाईकोर्ट के बगल की बिल्डिंग में बना लिया गया और लाउड स्पीकर लगा दिए गए। दूसरा कि आप कभी इमेजिन कर सकते हैं कि हाईकोर्ट के अंदर मस्जिद हो और हाईकोर्ट आदेश कर दे कि इसको तोड़ो, तोड़ने के बाद व्यक्ति जिसको लीज हुई थी या जो एक्वायर की है प्रॉपर्टी, उसमें वो फिर उसकी वक्फ बना दे, यानी कि सरकार की संपत्ति लीज की जाए, लीज कैंसिल की जाए, लीज कैंसिल होते समय सामने वाला या लीज जिसने ली है वो मस्जिद वहां पर बना दे, मस्जिद बनाने के बाद उसको तोड़ने के आदेश हो जाएं, संपत्ति राज्य सरकार वापस ले ले, हाई कोर्ट को दे दे, हाई कोर्ट उस संपत्ति पर अपना एडवोकेट जनरल का ऑफिस बनाना चाहता है, राज्य सरकार एडवोकेट जनरल का ऑफिस बनाना चाहती है और कुछ चैम्बर्स बनाना चाहती है हाई कोर्ट के जजेस के लिए, और वो व्यक्ति जिसने मस्जिद बनाई थी उससे जमीन वापस होने के बावजूद वो उसके बाद उस पर वक्फ बना दे, वक्फ को लिख दे और वक्फ बाद में काबिज हो जाए और वक्फ कहे कि साहब हमारा तो वक्फ एक्ट में अधिकार है, हाईकोर्ट बिल्डिंग कैसे तोड़ सकता है, भले ही हाईकोर्ट प्रेमिसेस के अंदर क्यों ना हो। आप सोच सकते हैं देश के प्रत्येक कोने में, मैं हर एक राज्य की बात करता हूं, चाहे कितना ही बड़ा मुख्यमंत्री वहां पर बैठा हो, ऐसा देश का कोई राज्य नहीं है जहां पर लाउड स्पीकर की वजह से लोगों को समस्या नहीं होती, ध्वनि प्रदूषण करने में कोई बाज नहीं आता। यहां तक कि पुलिस स्टेशन के बगल में मस्जिदें बनी हुई हैं, कमिश्नरी ऑफिस के बगल में मस्जिदें बनी हुई हैं, एसीपी के ऑफिसर्स के बगल में मस्जिदें बनी हुई हैं, और वहां लगता है कि जैसे आप इस्लामाबाद में आ गए हों।
और राज्य सरकार ऐसी ऐसी बैठी हैं जिनके डंके पूरे देश में बसते हैं, जिनसे लोग कहते हैं कि ये कह रहे हैं और हड़काते हैं। राज्य सरकार के मुख्यमंत्री आदेश लगातार करते हैं और आदेश करने के बावजूद कुछ समय तक लाउड स्पीकर स्लो होते हैं, फिर उसके बाद उससे ज़्यादा स्पीड में बजने शुरू हो जाते हैं। आम जनता अगर सामने जाकर मुकदमा लिखवावे या कंप्लेंट करे तो आम जनता टारगेट हो जाती है। आम जनता को टारगेट वहाँ की मुस्लिम कम्युनिटी करना शुरू कर देती है, इसलिए वो हिम्मत करता नहीं है। लेकिन जब राज्य सरकारों के आदेश हों तो उन आदेशों को पूर्ण करने के लिए पुलिस प्रशासन का काम है, पुलिस को डायरेक्शन दिए जाएं, एडमिनिस्ट्रेशन को डायरेक्शन हो। एडमिनिस्ट्रेशन को डायरेक्शन होने के बावजूद डीएम का कार्यालय बगल में हो, एडीएम का कार्यालय बगल में हो, एसडीएम का कार्यालय बगल में हो, या फिर एसीपी का दफ्तर बगल में हो, और मस्जिदें वो घनघना कर अजाने कर रही हों जिनसे उनको काम करने में समस्या हो और वो उस पर स्टेप नहीं लेते, जबकि मुख्यमंत्री के आदेश लगातार। ऐसा असम में भी है जहाँ के मुख्यमंत्री बड़े यशस्वी माने जाते हैं, ऐसा UTTER PRADESH में भी है जहाँ के मुख्यमंत्री बहुत यशस्वी माने जाते हैं और लगातार इन विषयों पर वो आदेश करते हैं, उनको पता लगता है तो वो अधिकारियों को टर्मिनेट सस्पेंड भी करते हैं। लेकिन साहब कौन बताए, जो बताए वो टारगेट हो जाए, क्योंकि जैसे ही कंप्लेनेंट कंप्लेंट करे तो कंप्लेंट थाने पहुंचे, थाने वाला उस मस्जिद वाले को बता दे कि भाई ये ये व्यक्ति कंप्लेंट कर रहा है, आप लोग ध्वनि प्रदूषण कर रहा है कर रहे हैं, और उसको टारगेट करके आगे से सर तन से जुदा के नारे लग जाएं। ये तो संभव है। तो फिर मैं आम आदमी की जब बात कर रहा हूं, आम आदमी इस समस्या से पीड़ित है, वो तो एक सामान्य से लोग हैं, क्या है। लेकिन जब हाईकोर्ट पीड़ित हो जाए, जब हाईकोर्ट प्रीमिसेस के बगल में बिल्डिंग इरेक्ट हो जाए और लाउड स्पीकर लग जाए, तो आप सोचो कि हाईकोर्ट ना रोक पाए तो क्या हो सकता है। ऐसा ही 2005 में Patna हाईकोर्ट का एक ऑर्डर था। Patna हाईकोर्ट के एक जज साहब ने आदेश किया था कि मेरे को काम करने में समस्या आ रही है और मैं काम नहीं कर पा रहा हूं, लाउड स्पीकर बंद किए जाए। लाउड स्पीकर बंद करने का राज्य सरकार को आदेश दिया जाए। राज्य सरकार वो आदेश फॉरवर्ड कर दे कमिश्नर को, और कमिश्नर या एसएसपी जो भी बैठा है और वो थाने को फॉरवर्ड कर दे। सबके काम खत्म हो गए, सबने कंप्लायंस कर दिया। थानेदार वहां पर गया, मना कराया, एक दो दिन कम रहा, फिर लाउड स्पीकर बज गए। हाईकोर्ट दोबारा बुलाए, हाईकोर्ट ने दोबारा बुलाया, दोबारा बुलाकर कमिश्नर को प्रेजेंट करवाया। वो जो मुअज्जिज होता है, जो जिसको डिप्टी इमाम कहते हैं, इमाम को बुलाया तो इमाम कहता है साहब सवेरे साढ़े पाँच बजे हम बजाते हैं, दोपहर में जब आप काम कर रहे होते हैं एक बजे और चार बजे के अजाने हम नहीं करते और शाम के अजाने हम शुरू कर देते हैं, हमने दो अजाने सस्पेंड कर दिए हैं। आप सोचिए, हाई कोर्ट के बगल में जजेस के क्वार्टर्स होते हैं, हाई कोर्ट के बगल में कभी दिन में कभी रात में, और हाई कोर्ट तो हम जानते हैं कि चौबीस घंटे का हाई कोर्ट होता है, किसी भी समय हाई कोर्ट खुलता है, किसी भी समय हाई कोर्ट में कार्रवाई चलती रहती है, कभी-कभी तो हाईकोर्ट रात में खुलकर सवेरे चलता है और मस्जिद का इमाम ये कहता है हाईकोर्ट में आकर कि साहब हम तो शाम के छः बजे, शाम के नौ बजे से लेकर सुबह छः बजे तक तो बिल्कुल नहीं बजाते और सुबह साढ़े पाँच बजे पाँच बजे बजाते हैं और दोपहर वाला तो बंद कर देते हैं क्योंकि साहब आपकी प्रोसीडिंग होती है। और ये एफिडेविट लगाकर फिर वो बजाना शुरू कर देता है और जज साहब कहते हैं कि भाई ये क्या, सबको बुलाकर कहते हैं एफिडेविट बनाया है तो ये कर देंगे वो कर देंगे, और फिर सरकार को भी कहते हैं ये कर देंगे, फिर बाद में कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग भी चलती है। ऐसा दूसरा प्रकरण Patna हाईकोर्ट में यह आया कि Patna हाईकोर्ट की नई बिल्डिंग के बगल में लगभग तीस फीट के अंदर एक वो दस फीट पंद्रह फीट के अंदर उसकी बाउंड्री से एक बिल्डिंग खड़ी हुई, चालीस फीट ऊंची थी, चार मंजिल या पांच मंजिल की बिल्डिंग थी, उसके ऊपर लाउड स्पीकर लगाए गए। दो हज़ार इक्कीस का प्रकरण है। ऑनरेबल हाई कोर्ट ने को आदेश देना पड़ा कि इस मस्जिद को पूरा तोड़ दिया जाए, जमींदोज कर दो। पांच जजों की बेंच बैठी जिसमें एक मुस्लिम जज थे, वो तो डिफर कर गए, तो चार एक से जजमेंट आया कि इस मस्जिद को पूरा जमीन से जमीन दोष करो। लगातार पब, जो पब्लिक प्रीमाइसेस एक्ट है या फिर जो कानून है कि इंपॉर्टेंस बिल्डिंग के बगल में दस फीट से ऊंची दो सौ मीटर के अंदर दस फीट से ऊंची कोई बिल्डिंग बन नहीं सकती, उसका उल्लंघन किया गया है। चालीस फीट की बिल्डिंग है। वक्फ बोर्ड कहता है ये अल्लाह की शान में मेरा अधिकार है और साहब मस्जिद को कैसे बंद कर सकते हैं। हाई कोर्ट ये कहे, आदेश करे कि देखिए चाहे पंडित हो, चाहे वो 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 गुरुद्वारे का मामला हो, चाहे जैन समाज का मामला हो, चाहे पादरी का मामला हो या फिर इमाम का मामला हो, कोई भी हाई कोर्ट की प्रेमिसेस के अंदर ना तो मस्जिद बन सकती है और ना ही दो सौ मीटर के अंदर बन सकती है। फिर भी बहुत कुछ चलता रहा, मुझे पता नहीं है कि दो हज़ार इक्कीस के ऑर्डर का कितना कंप्लायंस हुआ, लेकिन चार एक की जजमेंट से उसको गिराने के आदेश हुए थे Patna में। Allahabad high court में भी एक ऐसा ही प्रकरण आया। मैं ये चर्चा इस समय इसलिए कर रहा हूं कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में उसकी पिटीशन है। सुप्रीम कोर्ट ने उसको हियरिंग दो हज़ार अठारह में सुप्रीम कोर्ट में गया था, अब सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग पर वो आ गया है। दो जजेस की बेंच ने कहा है कि हम इसको सुनेंगे। मामला समझिए। High court, Allahabad high court Allahabad में, मतलब प्रयाग में जो Allahabad high court बना है, उसके बगल में सरकार की जमीन है। सरकार ने वो किसी पर्पस के लिए लीज कर दी, लेकिन वो खास तौर से मस्जिद के पर्पस से लीज नहीं हुई, किसी रिलीजियस पर्पस से लीज नहीं हुई, लीज कर दी। तो तीन लीज लेसीस ने, तीन मुसलमान थे, उन्होंने सब लीज करवा ली। लीज करवाने के बाद उन्होंने उस पर मस्जिद बना दी। अब देखिए, सरकारी संपत्ति ली किसी पर्पस से गई गई हो, उस पर मस्जिद बना दी। मस्जिद बनाकर लाउड स्पीकर लगाकर काम चालू। हाई कोर्ट को एक्सटेंशन की आवश्यकता पड़ी तो हाई कोर्ट ने राज्य सरकार से कहा कि हमको जमीन दो। जमीन चूंकि वो राज्य सरकार की जमीन थी, लीज की जमीन थी, राज्य सरकार ने वो लीज कैंसिल कर दी और कहा कि भाई जमीन वापस करो। मैं आपको बता दूं कि लीज के मामले में राज्य सरकार जिस समय लीज करती है उस समय कहती है कि अगर पब्लिक के पर्पज से हमें जरूरत पड़ी तो फिर हम ये लीज कैंसिल करके जमीन वापस ले लेंगे, जब तक खाली पड़ी है तब तक आप इसका इस्तेमाल कर लें, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। वो तीन सज्जन हाई कोर्ट गए। हाई कोर्ट से उन्होंने कहा कि साहब ये तो हमारी लीज है, लीज कैंसिल कर रहे हैं। हाई कोर्ट ने उनकी पिटीशन डिसमिस की। वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे, सुप्रीम कोर्ट ने भी उनकी पिटीशन डिसमिस की और कहा कि भाई जमीन खाली करो, हाई कोर्ट का वहां दफ्तर बनेगा।
वो तीन शख्स जिनकी लीज कैंसिल हो गई, उन्होंने एक नया गेम खेल लिया कि वो एक कॉन्ट्रैक्ट उन्होंने वक्फ के नाम कर दिया और वो मस्जिद वक्फ को दे दी। अब देखिए कि मस्जिद टूटनी थी, टूटने के आदेश हो गए, जमीन खाली होकर Patna, जमीन खाली होकर हाईकोर्ट के अटैच हो जाएगी। हाईकोर्ट उस पर एडवोकेट जनरल का ऑफिस बनाना चाहता है और कुछ बेंचें खोलना चाहता है, एनेक्सी बनाना चाहता है, क्योंकि उसके पास जगह नहीं है। हाई कोर्ट के आदेश, हाई कोर्ट आदेश कर चुका है, सुप्रीम कोर्ट डिसमिस कर चुका है और उसके बावजूद वक्फ को वो ट्रांसफर हो गई, वक्फ उसकी ओनरशिप गेन कर लेता है और फिर वक्फ हाई कोर्ट में पिटीशन करता है और कहता है कि साहब भाई ये वक्फ है और यहाँ पर अल्लाह का काम करने का तो हमें अधिकार है, आप इसको एक्वायर ही नहीं कर सकते क्योंकि ये जमीन वक्फ की है। हाई कोर्ट उनकी पिटीशन को रिजेक्ट करता है और अब सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन जाती है, उस मतलब उसकी अपील जाती है, उस एसएलपी में सुप्रीम कोर्ट फिलहाल डेमोलिशन के ऑर्डर जो हाई कोर्ट ने किए हुए होते हैं उनको स्टे कर देता है और कहता है हम इसको सुनेंगे। अब 2018 में मुझे लगता है, जहां तक मुझे याद आ रहा है, 2018 में वो अपील गई थी। 2018 से लेकर 2022 तक वो वैसी पड़ी है या समय में सही से नहीं रिसाइकिल कर पा रहा हूं, वो अपील वैसी ही पड़ी थी और उस अपील के अंदर उस एसएलपी में कोर्ट ने नोटिस वोटिस ये वो किए होंगे, लंबा समय हो गया। अभी उसको कोर्ट में चार साल बाद, चार साल पड़ा हुआ हो गए होंगे, कोर्ट में किसी ने मेंशन किया और उन्होंने कोर्ट से कहा कि साहब ये क्या तरीका है, हाई कोर्ट को जगह चाहिए, हाई कोर्ट के जजेस के बैठने की जगह नहीं है और एडवोकेट जनरल का ऑफिस उसमें बनना है, तमाम तरह के सरकारी वकील उसमें बैठने हैं, रिकॉर्ड रूम बनना है या सेक्शन बनना है जहां पर हम एक फाइलें रखेंगे, सब हाई कोर्ट में जगह नहीं है और सब राज्य सरकार ने ये अलॉट कर दी है और इस पर जो लेसी थे वो ऐसे ऐसे करके सुप्रीम कोर्ट आ चुके हैं, काम खत्म हो चुका है। वक्फ बोर्ड कह रहा है नहीं साहब वक्फ तो वक्फ है, वंस वक्फ, वक्फ इज ऑलवेज वक्फ, एक बार वक्फ हो गई वो तो सदैव के लिए वक्फ रहती है, इसलिए हाई कोर्ट तो छोड़ दीजिए, राज्य सरकार और कोई कुछ नहीं कर सकता, यहां तो मस्जिद चलेगी, ये तो मस्जिद है। सुप्रीम कोर्ट ने भी फिर से नोटिस करके उसकी सुनवाई के आदेश दिए कि इसको हम अब रेगुलर सुनेंगे। आप सोच सकते हैं कि हमारे देश में वक्फों का क्या हाल है, जबकि लगातार सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के जजमेंट बता रहे हैं कि वक्फ का सोर्स बताना पड़ेगा कि वक्फ कौन कर गया, वक्फ की प्रॉपर्टी जिसने वक्फ बनाई है उसके पास ओनरशिप थी क्या, लीज कैंसिल हो गई, लेसी रहा नहीं, मतलब लेसी अब नहीं रहा क्योंकि वो राज्य सरकार की जमीन हो गई, लेकिन साहब चूंकि उसके कब्जे में थी इसलिए उसने वक्फ बना दी, उसने वक्फ को दे दी। और वक्फ वाले कह रहे हैं कि वंस वक्फ इज ऑलवेज वक्फ, एक बार अल्लाह की हो गई तो सब अल्लाह की रहेगी, अब इसमें कुछ नहीं हो सकता। आप सोच सकते हैं कि कितना बड़ा गेम हमारे देश में है। कानून की प्रक्रिया तो ठीक है, कानून की प्रक्रिया किस स्तर पर और कहाँ तक चलेगी, कहाँ तक कानून से लड़ा जाए, कहाँ तक कानून कानून के द्वारा लड़ा जाए। जब हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट उसमें अब, अब, अब वो आ, ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो अपवश हैं। जब Patna हाईकोर्ट का मामला आप सुन लीजिए कि दो दो मामले ऐसे आ गए और Allahabad high court का मामला आ गया, जहां योगी आदित्यनाथ जी से मुख्यमंत्री बैठे हैं, जिनको जरा सा आदेश मिल जाए, जिनको इशारा मिल जाए तो बुलडोजर लगाने में एक दिन भी नहीं लगाएंगे। लेकिन उस पर स्टे हो गया और स्टे होने के बाद अब उसकी सुनवाई हो गई। क्या करे आम आदमी इन वक्फों के खेल से, क्या करे आम आदमी इन लाउड स्पीकरों से? कौन रोकेगा ये लाउड स्पीकर, कौन रोक सकता है ये लाउड स्पीकर? प्रशासन को कौन संज्ञान दिलाएगा? मुख्यमंत्री आदेश कर रहे हैं लेकिन प्रशासन संज्ञान नहीं लेता। कैसे होगा, कौन करेगा, पता नहीं। लेकिन ये बात तो साफ है कि हाई कोर्ट भी इन मामलों से परेशान है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।